Hello everyone, good morning, आदाब, अस्सलाम, नमस्कार, सत श्री अकाल। This is your host and दोस्त and your chemistry teacher arshad_inam welcomes you my YouTube channel the educationist. और आज आप लोग समझ ही गए होंगे कि हमारा टॉपिक क्या रहेगा। दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे rutherford scattering experiment. बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्सपेरिमेंट ये इसके अंदर Discover किया गया था बेटा nucleus को। तो क्या होता है Rutherford experiment और कैसे इस एक्सपेरिमेंट के ऊपर Rutherford का एटॉमिक मॉडल डिपेंडेंट है, तो स्टेप बाय स्टेप सभी चीजों को डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। Now without wasting the time let's start. So Rutherford, Ernest Rutherford और उनके प्यूपिल्स यानी कि उनके शिष्यों ने मिलकर इस एक्सपेरिमेंट को, अ, परफॉर्म किया था। इस एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म किया था 1911 के अंदर। और ये एक्सपेरिमेंट chemistry के इतिहास का बहुत ही रेवोल्यूशनरी एक्सपेरिमेंट रहा। बहुत सारे डाउट इस एक्सपेरिमेंट ने, अ, क्लियर किए। और इसके अंदर था क्या, उन्होंने भाई कोई भी हैवी मेटल की थिन फॉइल ली, जैसे कोई भी मेटल ले लीजिए, आपका आयरन है, गोल्ड है एटसेट्रा, और उस पर फास्ट मूविंग alpha_particles की उन्होंने क्या की भाई बौछार की, उनको बम्बेयर्ड किया और वहां पर कुछ ऑब्जर्वेशन देखी जिसके बिहाफ पर ये एक्सपेरिमेंट दिया गया। उन्होंने देखा कि जब alpha_particles की फास्ट मूविंग alpha_particles को बम्बेयर्ड किया गया मेटल फॉइल पर, तो जो alpha_particles थे वो चारों तरफ डिफ्लेक्ट हो गए, चारों दिशाओं में फैल गए, क्योंकि चारों दिशाओं की चारों तरफ उसके जिंक सल्फाइड की लेयर थी, जहां पर भी फ्लैश या एक स्पार्क हो रहा था, इसका मतलब भाई अल्फा पार्टिकल डिफ्लेक्ट होकर मेटल से वहां पर टकरा रहा था। alpha_particles की बौछार उन्होंने की थी। अब मैं आपको थोड़ा सा alpha_particles के बारे में बता देता हूं। alpha_particles helium di positive cations होते हैं, ठीक। तो जब ये एक्सपेरिमेंट हुआ तो उन्होंने तीन ऑब्जर्वेशन वहां पर, अ, ऑब्जर्व किए। पहला ऑब्जर्वेशन ये था कि भाई, अ, most of the alpha_particles, मतलब 99 alpha_particles थिन फॉइल को बेध कर आर पार निकल गए। दूसरा ऑब्जर्वेशन ये था कि कुछ alpha_particles कुछ एंगल पर डिफ्लेक्ट हो गए, राइट, मान लीजिए 1% और बहुत ही कम alpha_particles, मान लीजिए 10,000 से कोई एक, अ, मतलब 0.001% alpha_particle जिस रास्ते से गए थे उसी रास्ते से डिफ्लेक्टेड बैक होकर वापस आ गए। तो ये तीन ऑब्जर्वेशन उन्होंने चेक किए, उन्होंने ऑब्जर्व किए और इन तीन ऑब्जर्वेशन के बिहाफ पर भाई Rutherford और उनके पुपिल्स ने तीन कंक्लूजन वहां पर हमें दिए। पहला कंक्लूजन ये था कि 99% alpha_particles जिस रेखा में जा रहे थे उसी लाइन में चले गए, अ, फॉइल को बेध कर आर पार निकल गए। इससे ये कंक्लूजन निकलता है बच्चों के जो एटम होता है वो उसका मैक्सिमम पार्ट एम्प्टी होता है, खोखला होता है।
दूसरे ऑब्जर्वेशन में उन्होंने देखा कि बहुत कम alpha particles कुछ एंगल पर डिफ्लेक्ट हो गए। इससे ये कंक्लूजन निकाला rutherford ने कि nucleus के सेंटर में कोई पॉजिटिवली हैवी चार्ज स्पीशीज है, क्योंकि एल-, ही-, alpha particles या helium_ion भी पॉजिटिवली चार्ज होता है, तो वो उससे डिफ्लेक्ट हो गए और वो राउंड है और सर्कुलर है। थर्ड, अ, ऑब्जर्वेशन जो ये था कि भाई डिफ्लेक्टेड बैक हो गए, वो अपने मूल मार्ग से ही कुछ alpha particle वापस आ गए, बहुत कम alpha particle. तो इससे उन्होंने ये, अ, कंक्लूजन निकाला कि ज़रूर उस एटम के सेंटर में कोई पॉजिटिवली चार्ज्ड सर्कुलर और हार्ड स्पीशीज है जिसको फास्ट मूविंग alpha particle भी भेद कर आ-, पार नहीं कर सके हैं। बेटा इसी को ही, इसी राउंड और पॉजिटिवली चार्ज्ड स्पीशीज को rutherford ने नाम दिया nucleus. तो बेसिकली rutherford ने rutherford scattering experiment से nucleus को Discover किया, जो chemistry में बहुत ही इंपॉर्टेंट साबित हुई, जिसके बिहाफ पर अलग-अलग एटॉमिक मॉडल्स दिए गए। तो ये छोटी सी जानकारी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कोई प्रॉब्लम हो, कोई क्वेश्चन हो तो जी मुझे कमेंट कर सकते हैं। If you found a value in this video तो like this video, share this video और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह की और दूसरी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिंक आपको सबसे पहले मिल जाएं। Now this is your host and dost and your chemistry teacher arshad_inam taking signing off. Thank you, have a nice day and bye bye.